बिल्ली की जन्ता की अधिकार चाहिए, लेकिन ये लोग किस अधिकार के ध्रास्तर दो लोड लगता रहे हैं, इनकी सक्ता की भूप इतनी ज़्यादा पड़ गई है, इस इसली के आम करीबों और मद्दूरूरु के अधिकार इनको दिखाई नहीं दे रहे हैं, चुने समझो, भारत से भी उखाड़ करके फेगेगी, नाशकार दोस्तों मैं हूँ रवी कौशल और आप देख रहे हैं, न्यूस प्लिक, दिल्ली में मुख्यमंत्री बनाम LG की लड़ाई अब शड़कों पे उतर आई है, और आज दिल्ली के जंतर मंतर पर वामबंधी पार्टि के खिलाव भी है, देखो बामबंधी पार्टियों का साफ सवर्पे सिधानती ग्रूप पे सोचना है, कि भारतिय सविधान में फेडरल करेक्टर, यानि संगिय धाचा दिया है, जब संगिय धाचा दिया है, तो सुप्रीम कोट के तीनों जजज्मेंट के जो तीनों पाइ है, नहीं हो सकता ना, तो सामुख्द है जिम्मेदारी का मतलब ये भी नहीं है कि एल जी साफ फाइलें लेके बैठ जाएं, या बकार है सुप्रीम कोट ने इस से पहले भी एक जज्ज्मेंट डे की लेफ्ट गवर्नर्स जो और लेफ्टी ने गर्जिएं विदिने टाइ तो इस ताना स्याई ऐसे करेगी तो हम उसको चलने नहीं देंगे अमित्षा का सरकार बहुत कैटेगरी के लिए कहे रही है कि हम अपना पावर मसल फ्लेक्स करेंगे गलत तरीके से करेंगे और हिंदुस्तान में हम जनता के मैंडेट को बिना मानते हुए अपना मसल पावर का मसल उसको हम फ्लेक्स करेंगे उसके लिए जितने गयर संग वि कि मतलब दूसरा किसी पार्टी का दर सरकार आएगी तो आप पूर्ण राजे का दर्जा नहीं दोगे कि खुद चुनाव में वादा करते हैं कि हम पूर्ण सरकार का दर्जा देंगे और अब जो है उनको कामनी करने देंगे तो यह मूल रूप से लोकतंत्र के कि खिलाफ है हमारे संविदान के खिलाफ है जो संविदान अपनाया गया सब्सक्राइब करका उसके भावनाओं के खिलाफ है विप्रीथ है इसलिए वामपंति पर पार्टी और मजदूर संग्ठन आज विरोध कर रहे हैं आतिया देश बहुत बड़ा सरकार को रोकने के लिए दिल्ली के जंता के विकास को कम करने के लिए एक खड़जंत रहे है और एक चुनावी बीजेपी का हथ खंडा है अब ऐसा है कि इससे बढ़िया उदाहर कुछ हो नहीं सकता कि जिल्ली में एमसीडे के एलक्षन में यहां के आप पार्टी के सरकार बहुमत से जीट करके आई उसे हटाने के लिए भार्टी जन्ता पार्टी और उनके आरेहसेस ने भारत सरकार के जरिये राजपाल के जरिये आब तक भी वहां पर मुनिस्प्र कॉर्परसन को चलने नहीं दे रहे हैं आपको भी समझना होगा कि आप आख्टा चलो सोलो चलो अकेले चलो की जो राजनीती चलाना चाहते हैं कि आप हमें समर्टन दे दो हम आपको नहीं देंगे इस राजनीती को वह भी समझे चोकि अधिनायक बाद अथारिन टेरियनिजम फासी बाद अर्फासी बाद सेमी फासीजम और फासीजम इन तीनों में बीच में कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है दिल्ली में इस समय जितने बुल्डोजर्स चल रहे हैं वो सारे केंद्र सरकार के संगस्थानों के दोरा चल रहे हैं जादातर जगा डीडिये बुल्डोजर्स चल रहे हैं कहीं पर एस्था जो है ओड़ाद दे रहा है सारे के सारे और रियाबिलिटेशन का जो बात है जो जिम्मेदारी है केंद्र सरकार के ऊपर किसी भी सरकार के ऊपर दिल्ली के अंदर दूसीब एक्ट के तहत यह है कि आ देख रहे हैं दिल्ली में कि इसका एक तरीके से उलंगन करके डीडिये जब मंचाहे बुल्डोजर ला रही है और कभी भी कह दिया जा रहा है कि यह लिस्ट तो है ही नहीं मतलब दूसीब के तहत आने के लिए उस दिल्ली सरकार का जो दूसीब का जो मैंडेट है कि वो केजरीवाल ने आमादमी पार्टी में 2014 में भी किये थे और अभी नगर निगम चुनाब से पहले भी किये कि जो बहुमत में ठेके पे लगावा करमचारी है उनको हम इस्थाई नौकरी देंगे पक्का करेंगे तो अगर आप सर्विसिस उनसे ले लेंगे तो वो नौकरी स सम्मंदित कुछ भी काम करी नहीं पाएंगे तो फिर उनके जवाब देही कैसे बनेगी दिल्ली सरकार का इसमें से होता तो जनता के ओर से जनता ने चुना है दिल्ली सरकार को जनता के ओर से जो जवाब देही मांगना वो दिल्ली सरकार को भी मांगा जाता दिल्ली सरकार और अकाउंटेबल होता बहुत मदद होती है मैं सीधी जारी बात है यह इन तीनों प्रवतियों के तेहत बीजेपी चल रही है जहां उनकी सरकार नहीं है वह उसको गवर्णा या उपराज्यपाल के तर यह चलाना चाहते हैं जहां उनकी सरकार है वहां पे वह सारी जिस ताकत के साथ जनता पर उतरती है जिस ताकत के साथ आपका कहीं डिमॉलीशन का ओर्डर है तो तो CRPF से लेके, पेरा मिलिटीरी से लेके, पुलिस देखके लगता है कि युद शेत्र बन गया है। जनता के राय को समझो, नहीं तो जनता तुम्हें भारत से भी उखाड़ करके फेगेगी। ये बहुत दिन चलने वाला नहीं है, क्योंकि जन्परतिनियों का बाइपास करके सरकार चलाने की जो प्रक्रिया है, वो दिल्ली में कोई माली नहीं होगा। इसलिए मार्शवादी कमनिस पार्टी और तमाम लफ्स पार्टी ने के बहुत असपस्त माग है कि दिल्ली को पूर्ण राजिका दर्जा होना चाहिए, सरकार को देना चाहिए, जिससे जनता के जनता को अधिक से अधिक सुविधायें प्रदान की जा सके हैं। अगर दिल्ली की जनता केजरीवाल से खुश नहीं होगी तो अगले चुनाव में हरा देगी, मगर आप गलत तरीके से अध्यादेश ला करके आप लोकतंत्र की हत्या कर रहे हैं, समिधान के अंदर जो मूल भावना है संगबाद की फेडरल स्ट्रक्चर की उसकी आप हत्य कर रहे हैं, ऐसी सटी में यह प्रोटेस्ट बहुत ज़रूरी है और देश भर में के लोगों के सामने हम अपना बात रखना चाहिए हैं, कि ऐसी सरकारें जहां पर कोई अधिकार ही ना हो, यह वोट डालने करके जनता चुन दे, और चुनने के बाद सरकार कोई और ही करना रहे, तो फिर अन्ता का भला कहा होने वाला